क्या आपको पता है पिछले पंद्रह दिनों के अंदर दुनिया में अत्यंत चिंताजनक घटनाएं घटी हैं। तेरह मई टर्की में तख्ता पलट करने का प्रयास, पंद्रह मई स्लोवाकिया के प्रधानमंत्री को मारने का प्रयास, उन्नीस मई कांगो में तख्ता पलट करने का प्रयास एवं उसी उन्नीस मई के दिन ईरानियन प्रेसिडेंट का helicoptercrash. चौबीस अंक आरंभ होते ही वातावरण बिल्कुल वैसे ही बन चुका है जैसा bhavishya malika में लिखा था, परंतु अब कुछ बड़ा होने जा रहा है क्योंकि टर्की, स्लोवाकिया, कॉन्गो एवं iran चारों के चारों या तो इजराइल या फिर यूएस के शत्रु हैं, वहीं Russia के मित्र।
जय और पराजय का विचार छोड़ के कर्तव्य पर ध्यान दो, डर अपने आप दूर हो जाएगा।
राजनीति यानी पॉलिटिक्स एक ऐसा दलदल है जिसके अंदर कब कौन डूब जाए या कब कौन बचकर पार हो जाए बता पाना कठिन है, परंतु इतने अस्थिरता के बावजूद भी संपूर्ण राष्ट्र का भविष्य इसी राजनीति पर ही निर्भर करता है। एक योग्य नेता देश को ऊंचाइयों तक पहुंचा सकता है, जबकि एक अयोग्य नेता उसी देश को बर्बाद भी कर सकता है। इस कलयुग के कलीग्रासित राजनीति में शामिल नेताओं में सत्ता प्राप्त करने का लोभ इतना अधिक है कि बेटा बाप को मार देता है, बाप बेटे को मार देता है, चाचा अपने भतीजे के विरुद्ध खड़ा हो जाता है, यहाँ तक कि खुद के धर्म को गाली देने से भी पीछे नहीं हटते। कहने का तात्पर्य, वर्तमान का पॉलिटिक्स राजनीति कम, षड्यंत्र अधिक लगता है। परंतु चाहे दुनिया का कोई भी देश हो, चाहे दुनिया का कोई भी नेता हो, जब बात कूटनीति तथा राजनीति का आता है तो सबके सब श्री कृष्ण जी के नीचे हैं। श्री कृष्ण जी से श्रेष्ठ राजनेता ना कोई था, ना कोई है, ना कोई होगा। एवं आज वही श्री कृष्ण श्री कल्कि जी के रूप में आकर युग परिवर्तन का अंतिम लीला कर रहे हैं, यानी पापी म्लेच्छ अधर्मियों को अंतिम फल दे रहे हैं। पंचसखाओं ने बीस अंक से आरंभ हो रहे कालखंड के प्रति अपने भक्तों को सावधान तथा सतर्क रहने का उपदेश दिया था और हुआ भी वैसा। आप खुद सोच विचार करके देखिए, दो हज़ार बीस के बाद से ही संपूर्ण विश्व में भारी उथल-पुथल जारी है। कहीं पर मिलिट्री रूल यानी सैन्य शासन, कहीं पर सिविल वॉर यानी गृह युद्ध, कहीं पर फुल स्केल वॉर यानी पूर्ण युद्ध, कहीं पर फाइनेंशियल क्राइसिस यानी आर्थिक संकट, कहीं पर रिसेशन यानी आर्थिक मंदी, तो कहीं पर राष्ट्र अध्यक्षों का असैसिनेशन यानी हत्या। इतने तथ्य बहुत हैं इस बात को प्रमाणित करने के लिए कि दुनिया में कुछ तो गड़बड़ है और हमें इस गड़बड़ी का पता समय रहते लगाना पड़ेगा। फॉलो या सब्सक्राइब करके मेरे बात को ध्यानपूर्वक सुनिए।
2024 के आरंभ से ही मैंने लगातार आप सबको मैप पर बने इस सर्कल वाले अंचल पर नजर रखने के लिए कहता आया हूं। और आप संयोग तो देखिए, आज दुनिया में जितने भी राजनीति से संबंधित अप्रिय घटनाएं हुए हैं उनमें से सबसे महत्वपूर्ण तथा अधिकतर घटनाएं इसी सर्कल वाले अंचल के अंदर ही हुए हैं। 13 मई 2024 के दिन अचानक टर्की में हड़कंप मच गया। राष्ट्रपति एर्दोगन ने इमरजेंसी मीटिंग बुलाया जिसमें देश के सभी लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज के हेड एवं कुछ मिनिस्टर्स भी शामिल हुए। मुद्दा था कूप यानी तख्ता पलट का, जिस पर समय रहते सरकार ने नियंत्रण कर लिया। कुछ पुलिस ऑफिसर्स एवं क्रिमिनल गैंग्स ने मिलकर इस तख्ता पलट का योजना बनाया था, जिनको अब अरेस्ट कर लिया गया है और जांच जारी है। 15 मई 2024 के दिन स्लोवाकिया के प्रधानमंत्री रॉबर्ट फिको रास्ते पर खड़े अपने समर्थकों से मिल रहे थे कि अचानक उस भीड़ में से उपस्थित एक व्यक्ति ने उनको गोली मार दिया। 6 दिन बीत चुके हैं, 2 ऑपरेशन हो चुके हैं, हालात नाजुक है पर खतरे से बाहर हैं। गोली मारने वाला व्यक्ति अरेस्ट हो चुका है एवं एक बड़े षड्यंत्र का प्रमाण भी मिल रहा है। 19 मई 2024 के दिन अजरबैजान से लौटते समय ईरानियन प्रेसिडेंट का हेलीकॉप्टर रहस्यमय तरीके से क्रैश हो गया, जिसमें राष्ट्रपति रईसी एवं फॉरेन मिनिस्टर समेत अनेकों व्यक्ति मारे गए। टर्की, Russia एवं iran के संयुक्त जांच में एक बड़े षड्यंत्र का प्रमाण मिला है। इन सब के अलावा उस मैप पर बने सर्कल से बाहर ठीक उसके नीचे अफ्रीकन कॉन्टिनेंट में उपस्थित कॉन्गो नामक देश में 19 मई 2024 के दिन यूएस एवं यूके के द्वारा समर्थित एक प्राइवेट आर्मी के सैनिकों ने तख्ता पलट का प्रयास किया था, परंतु कॉन्गो की आर्मी ने समय रहते सबको मौत के घाट उतार दिया। ये चारों घटनाएं भले ही चार अलग-अलग देशों में हुए हैं, परंतु चारों के चारों देश या तो इजराइल के या फिर यूएस के शत्रु हैं, वहीं Russia के मित्र। और ये सब तब हुए हैं जब Russia ने यूक्रेन के बॉर्डर पर एक विशाल न्यूक्लियर वॉर ड्रिल का आयोजन करके शत्रुओं को डायरेक्ट चेतावनी दिया कि यदि नाटो की सेना यूक्रेन की जमीन को तुरंत खाली नहीं करता तो उनको न्यूक्लियर वेपन से जवाब दिया जाएगा। यानी चित्र स्पष्ट है, जब यूएस एवं उसके द्वारा समर्थित देशों को Russia के विरुद्ध युद्ध के मैदान में शर्मनाक हार का सामना करना पड़ा, तब हैरान परेशान होकर वे अब छद्म युद्ध यानी प्रॉक्सी वॉर का सहारा ले रहे हैं, जिसके तहत एक एक करके Russia के अलाइज को बर्बाद करने का प्रयास किया जा रहा है ताकि Russia अलग थलग पड़ जाए। आपको क्या लगता है, Russia इन्हें ऐसे ही छोड़ देगा? बिल्कुल नहीं। संत गुरु अच्युतानंद जी ने bhavishya malika में कहा था कि ମଢ଼ା କୁଢ଼ କୁଢ଼ ଭରି ପଡ଼ିବ, ସୀମାନ୍ତରରେ ରକ୍ତଧାର ବୋହିବ, ରାଜନୀତି କ୍ଷେତ୍ର ହେବ ଅସ୍ଥିର, ନେତାମାନେ ସବୁ ହେବେ ପାଗଳ, ସବୁଠାରେ ପୂରି ଥିବେ ଯୋଗନୀ, ମାୟାରେ ଖେଳିବେ ସପ୍ତ ଭଉଣୀ।
अर्थ, लाशों का अंबार लग जाएगा, सीमाओं पर रक्त बहेगा, राजनीतिक क्षेत्र अस्थिर हो जाएंगे, नेतागण पागल हो जाएंगे। तब पृथ्वी पर योगिनीगण आतंक मचाएंगे, माया के माध्यम से सप्त मातृका अपना लीला रचाएंगे। इस भविष्यवाणी में आज से 600 वर्ष पूर्व 24 अंक में विश्व का स्थिति कैसा होगा उसके विषय में बहुत ही स्पष्ट तरीके से कहा गया है। गुरुदेव के अनुसार 24 में अनेकों देशों के बीच युद्ध आरंभ हो जाएगा, अनेकों देशों का सरकार डगमगाने लग जाएगा, नेतागण अपने लोभ लालच को पूरा करने के लिए पागल हो जाएंगे और तब सप्त मातृका के साथ साथ 64 योगिनी गुप्त अवस्था में रहकर इन पापी म्लेच्छ अधर्मियों का संहार करेंगी, विशेष रूप से रोग, हिंसा तथा दुर्घटनाओं के माध्यम से। अब आप खुद विचार कीजिएगा, आज ये सब हो रहा है या नहीं। जब से iran के राष्ट्रपति का helicoptercrash हुआ है तब से यूएस, यूके एवं इजराइल में चिंताजनक स्थिति बना हुआ है, क्योंकि शक का उंगली उन्हीं पर उठ रहा है। क्रैश हुआ दोपहर में, मृत्यु का रिपोर्ट आया रात को, पर जब क्रैश के तुरंत बाद कुछ रिपोर्टर्स ने इजराइल से इस पर उनका प्रतिक्रिया मांगा तो इजराइल ने कहा कि रईसी तो अब मर चुका है और हमें इस घटना से बहुत दुख हुआ, पर इसमें हमारा कोई हाथ नहीं है। यानी बात वही है कि मंदिर के अंदर रखे केले को किसने खाया, बाहर बैठे बंदर ने कहा कि साहब मैंने नहीं खाया। अब समस्या ये नहीं कि किसने किसको मारा, अब समस्या ये है कि ये मारधार महायुद्ध में ना बदल जाए। क्या आप बता सकते हैं कि कांगो के प्रेसिडेंट का नाम क्या है? जल्दी से उत्तर कमेंट कर दीजिए, क्योंकि सही उत्तर देने वालों में से एक का नाम मैं कल के अध्याय में प्रकाशित करूंगा। पिछले अध्याय में मैंने पूछा था कि iran के सुप्रीम लीडर कौन है। सही उत्तर है आयतुल्लाह अली खमेनेई। विजेता है डॉक्टर रश्मि। हमारे परिवार से जुड़ने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप भी इस परिवार का हिस्सा बने, लाइक, शेयर, सब्सक्राइब एवं फॉलो करें ताकि सच हर घर तक पहुंच पाए। जय jagannath, जय पंचसखा, जय हिंद।